हेलो दोस्तों, स्वागत है CLC के यूट्यूब चैनल पे। सीरीज चल रही है हमारी GuruNEETi cum previous year JEE main paper. Organic के हमने ऑलरेडी तीन यूनिट को डिस्कस कर चुके हैं, जिसमें nomenclature, isomerism, general organic chemistry, hydrocarbon. आज की जो GuruNEETi cum previous year JEE main paper है उसका टॉपिक है halogen derivative, Grignard reagent, alcohol, phenol, ether. JEE main में 2019 टू 2021 तक अब तक जितने एग्जाम हुए हैं उनमें इन टॉपिक से कौन-कौन से क्वेश्चन आए हैं, टोटल 40 नंबर क्वेश्चन है, उनको हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। साथ के साथ क्वेश्चन के इर्द गिर्द जो भी कंसेप्ट बनेगा उस कंसेप्ट को भी हम डिस्कस करेंगे। Myself RC Deviwal, team chemistry, CLC Sikar. तो स्टार्ट करते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन हमारे पास आ रहे हैं। एकदम इजी जिसे कंसेप्ट से क्वेश्चन आ रहे हैं, कंसेप्चुअली क्वेश्चन आ रहे हैं, तो डिस्कस करें। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है, main product formed during a reaction of one methoxynaphthalene with hydroiodic acid. One methoxynaphthalene की अभिक्रिया हाइड्रोआयोडिक अम्ल के साथ कराने पे मुख्य उत्पाद प्राप्त क्या होगा? क्वेश्चन में ज्यादा कुछ है भी नहीं। सबसे पहले आप ये देखें कि हाइड्रोआयोडिक एसिड किसको बोलते हैं, ये बोलते हैं हम एच आई को। फिर बोला है वन मेथॉक्सीनेप्थेलिन, तो नंबरिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तो वन मेथॉक्सीनेप्थेलिन जो है वो ये वाला होता है। इसकी रिएक्शन करवानी है किससे? एच आई से। मतलब ये कौन सा फंक्शनल ग्रुप है? ETHER है। ETHER की रिएक्शन किससे करवानी है? एच आई से करवानी है। तो सबसे पहले इसके पास लोन पेयर है, तो ये H plus है, तो सबसे पहले होगी AB reaction. AB reaction बोले तो एसिड बेस रिएक्शन है। H plus यहां पे अटैक करेगा तो पहला कंपाउंड बनेगा ये वाला O C H three और पॉजिटिव ये वाला, ठीक है। इस बॉन्ड का क्लीवेज कभी नहीं होगा क्योंकि यहां रेजोनेंस है, डबल बॉन्ड करेक्टर है, तो ये बॉन्ड तो यहां से टूटेगा नहीं। तो अब यहां से अटैक करेगा कौन? आई माइनस, एक स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है, एस एन टू को फेवर करेगा। एस एन टू का मतलब हुआ लेस हिंडर्ड साइड अटैक करेगा और ये आई माइनस इस पे अटैक करेगा और इस ग्रुप को क्या कर देगा? बाहर कर देगा। तो इधर तो बन जाएगा आपके पास ये अल्फा नेप्थोल और साइड में आपके पास बन गया C H three I. That's answer. एक सिंपल सा क्वेश्चन, ETHER की रिएक्शन करवानी है। ETHER की जब एच एक्स के साथ रिएक्शन करवाते हैं, मेनली एच बी आर या एच आई के साथ रिएक्शन करवाते हैं, तो एस एन टू प्रीफर होती है जब तक स्टेबल कार्बोकेटाइन नहीं बनता हो। स्टेबल कार्बोकेटाइन का मतलब है थ्री डिग्री बनता हो, एरोमेटिक कार्बोकेटाइन बनता हो, मिसलेनियस कार्बोकेटाइन बनता हो, एलाइलिक कार्बोकेटाइन बनता हो, बेंजाइलिक कार्बोकेटाइन बनता हो, तब एस एन वन से रिएक्शन जाती है, अदरवाइज एस एन टू से जाती है। तो इसका आंसर आएगा ये वाला। ऐसा ऑप्शन अगर हम चेक करने जाएंगे तो ऐसा ऑप्शन अपने पास कहां पे है, ऐसा ऑप्शन अपने पास फोर्थ ऑप्शन है, तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा फोर्थ is correct answer. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है। Reaction of GRIGNARD reagent C two H five M G B R with C eight H eight O. इस कंपाउंड को और जो प्रोडक्ट दिए हो ना उससे पता लग रहा है कि बेंजीन हंड्रेड परसेंट है। Followed by hydrolysis give compound A which react instantly with Lucas reagent to compound B, और उसका फॉर्मूला है C ten H thirteen C L. तो पहले क्वेश्चन को फ्रेम कर लेते हैं कि बोल रहा है कि एक कंपाउंड है जिसका फॉर्मूला है C eight H eight O, इसके राग इसकी रिएक्शन करवाते हैं C two H five M G B R से। ठीक है, उसके बाद क्या बोला है, C two H H five M G B R से करवाते हैं, फॉलोड बाय हाइड्रोलाइसिस, मतलब इसके बाद आपको क्या करना है, हाइड्रोलाइसिस करवाना है। ये हाइड्रोलाइसिस, यहां ये जो कंपाउंड है उस कंपाउंड को नाम दिया है, ये जो कंपाउंड है इसको कोई पर्टिकुलर नाम नहीं दिया, कंपाउंड ए बनता है। इसके बाद ये वाला कंपाउंड यहां पे क्या बनता है, ए बनता है। इस कंपाउंड की रिएक्शन करवाता है लुकास रिएजेंट से। लुकास रिएजेंट क्या होता है, कंसंट्रेट HCl, Lucas reagent होता है concentrate HCl plus anhydrous ZnCl2, this is called Lucas reagent. और वन डिग्री ALCOHOL लुकास रिएजेंट के साथ रिएक्शन नहीं करता है, two degree alcohol Lucas reagent के साथ रिएक्ट करता है, give white turbidity, white turbidity after five minute, five minute के बाद देता है। और जो थ्री डिग्री ALCOHOL है ना वो लुकास रिएजेंट के साथ रिएक्ट करता है और रैपिडली व्हाइट टर्बिडिटी देता है, इंस्टेंटली व्हाइट टर्बिडिटी अपीयर हो जाती है। तो आप यहां थोड़ा सा दिमाग ये लगाएं कि हमें क्वेश्चन में बोला हुआ क्या है, ये बोला हुआ है कि कंपाउंड ए देता है which react instantly with Lucas reagent. इसका मतलब ये जो कंपाउंड है ना, ये जो ए कंपाउंड है ना, ये वाला क्या है, थ्री डिग्री ALCOHOL, क्योंकि थ्री डिग्री ALCOHOL है तभी ये इंस्टेंटली लुकास रिएजेंट के साथ व्हाइट टर्बिडिटी देगा। इसके साथ जब रिएक्ट होती है ठीक है, इसके साथ जब रिएक्शन होती है तो बी जो कंपाउंड बनता है ना, उस बी कंपाउंड का फॉर्मूला क्या है, सी टेन एच थर्टीन और सी एल, ये वाला इसका फॉर्मूला है। आपको आइडेंटिफाई करना है द कंपाउंड बी कौन सा होगा, कंपाउंड इनमें बी कौन सा होगा। तो क्वेश्चन को लगाते हैं अपन, यहां तक इंफॉर्मेशन आपको मिल गई है, ठीक है। कंपाउंड बी कौन सा होगा ये समझ में आ गया। देखो ए थ्री डिग्री ALCOHOL है, एक तो बेंजीन होगी ही होगी, सिक्स कार्बन ऑलरेडी आ चुके हैं, अपने पास एट कार्बन है। हमें पता है कि GRIGNARD REASENT एल्डिहाइड है और फिर GRIGNARD REASENT डालूंगा तो टू डिग्री ALCOHOL बनेगा, और यदि कीटोन है उसके बाद GRIGNARD REASENT डालता हूं तो कितने डिग्री ALCOHOL बनता है, थ्री डिग्री ALCOHOL बनता है। इसका मतलब यहां पे हमें कौन सा फंक्शनल ग्रुप लगाना पड़ेगा, कीटोन लगाना पड़ेगा। तो कीटोन अगर मैं लगाऊं सी ओ और ये सी एच थ्री, क्या इस फॉर्मूले को फॉलो करता है क्या? ये एट कार्बन हो गए, फाइव और थ्री एट हाइड्रोजन हो गई, ऑक्सीजन हो गई, ये फॉर्मूला फॉलो करता है। इसकी रिएक्शन कराता हूं C two H five M G B R से, ठीक है। C two H five M G B R से अगर मैं रिएक्शन करवाऊंगा ना, इस कंपाउंड की रिएक्शन कराऊंगा C two H five M G B R, तो ये नेगेटिव चार्ज है, ये यहां से यहां और ये यहां से यहां, ये स्टेप कौन सा हुआ है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन। और क्या बन जाएगा, यहां बन जाएगा आपके पास C O minus M G B R और इधर आपके पास आ जाएगा सी टू एच फाइव और ऑलरेडी सी एच थ्री पहले से लगा हुआ है। अब इसकी रिएक्शन हाइड्रोलाइसिस करवाया है तो आपके पास बन जाएगा ये वाला कंपाउंड सी ओ एच, यहां एच सप्लाई हो जाएगा और ये ई टी और ये सी एच थ्री, ये कंपाउंड आपका जो है वो कंपाउंड है ए, जो थ्री डिग्री ALCOHOL नजर आपको आ रहा है। इसकी रिएक्शन करवानी है किससे, लुकास रिएजेंट से। तो इसकी रिएक्शन अगर मैं लुकास रिएजेंट से कराऊंगा ना, तो आप देखें लुकास रिएजेंट के साथ अगर मैं इसकी रिएक्शन करवाऊं, ठीक है, इस कंपाउंड की रिएक्शन करवानी है, ये वाला अपने पास बना था, ठीक है, वो कौन सा कंपाउंड बना है, ये वाला बना है, कार्बन ओ एच ई टी और C H three, Lucas reagent concentrate H C L Z N C L two, S N one reaction होगी, ठीक है, H plus अटैक करेगा, O H two good leaving group बन जाएगा और सी एल माइनस यहाँ पे जुड़ जाएगा और फाइनली जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये बन जाएगा सी सी एल ई टी और ये सी एच थ्री।
ये वाला कंपाउंड बनेगा। रेसेमिक मिक्सचर रिएक्शन में आएगा क्योंकि कायरल सेंटर ऑलरेडी यहाँ पे जनरेट हो रहा है, तो रेसेमिक मिक्सचर बनेगा और ये वाला कंपाउंड बन जाएगा। अब पीपीटी क्यों आई? क्योंकि ये जो H2O है ना, ये इस एल्किल हैलाइड H2O में वेरी लेस सोल्यूबल है, इसलिए टर्बिडिटी अपीयर हो रही है। तो कंपाउंड अपने पास ये आया है। ऐसा ऑप्शन अगर हम चेक करने जाएं तो ऐसा ऑप्शन अगर हम बात करें, ET लगा होना चाहिए, Cl उस पर लगा होना चाहिए, ये वाला फोर्थ, ये वाला करेक्ट आंसर है, ये वाला आंसर आएगा। ठीक है, सिंपल क्वेश्चन है, कोई बहुत बड़ा पंगा नहीं है क्वेश्चन में, एक सिंपल सिंपल सी रिएक्शन पूछ रहा है। नेक्स्ट बात करते हैं, the reaction given below require which of the following reaction condition. इसके लिए कंडीशन आपको बतानी है। तो देखो इधर यहां हुआ क्या है, ये OH माइनस इस Cl को आपने इसको बाहर किया है और इस Cl की जगह क्या जोड़ा है आपने, OH ग्रुप जोड़ा है और OH PHENOL बना बेसिक मीडियम में NaOH, इसने H वापस ले लिया और ये फिनोक्साइड आयन बना रहा है। तो NCERT reaction है ये। अभी ये Cl के लोन पर इसके साथ डिलोकलाइज हो रहे हैं, आसानी से इस बॉन्ड का क्लीवेज होता नहीं है। ये इस रिएक्शन को करवाने के लिए बेंजाइन मैकेनिज्म से ये रिएक्शन जाती है, हाई टेम्परेचर और हाई प्रेशर की रिक्वायर्ड होगी और यहाँ 623 केल्विन और 300 एटॉमिक प्रेशर की यहाँ रिक्वायर्ड होगी। तो आंसर हो जाएगा फर्स्ट। इसमें मैं तीन कंडीशन और बता देता हूं, आप ये देखो थोड़ा सा देखें। ये रिएक्शन जैसे मैं सिंपल Cl की करवाऊं, एक बार Cl NO2 लगा हुआ है तब करवाऊं, और ये Cl ये NO2 तब करवाऊं, और एक कंडीशन ले लेता हूं मैं ये वाली, ये Cl और ये NO2, ये NO2 और ये NO2। ये रिएक्शन करवाता हूं मैं NaOH से, 623 केल्विन लेना पड़ता है और 300 एटॉमिक प्रेशर लेना पड़ता है। इसमें 443 केल्विन लेना पड़ता है, ठीक है, 443 केल्विन और यहाँ 36 केल्विन, और ये रिएक्शन जो हो जाती है वो कहाँ हो जाती है, रूम टेम्परेचर। ये दोनों तो जाते हैं किससे, ARSN2 से, और ये जो रिएक्शन होती है वो किससे जाती है, बेंजाइन मैकेनिज्म से। क्लियर। नेक्स्ट चलते हैं।
जी हाँ, द स्ट्रक्चर ऑफ अक्स, अक्स की संरचना क्या है, एक क्वेश्चन दिया हुआ है, रिएजेंट डाला हुआ है, तो सिंपल सा कंसेप्ट है, GRIGNARD REASENT वन इक्विवेलेंट है, ठीक है। साइनाइड के साथ कौन सी रिएक्शन देगा, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन देगा। कौन सी रिएक्शन, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन। तो देखें ये वाला है, साइनाइड के साथ GRIGNARD REASENT कीटोन बनाता है, और यहां पे ये सी ट्रिपल बॉन्ड एन, और यहां दिया हुआ है ओ, और ये सी एच थ्री। अब GRIGNARD REASENT जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है C two H five C six H five M G B R, दिया हुआ है C six H five M G B R, इस पे नेगेटिव चार्ज है, ये यहां से यहां और ये यहां से यहां, तो पहला जो प्रोडक्ट बनेगा वो ये वाला बन जाएगा। ये O C H three unreactive part है, ETHER GRIGNARD REASENT से रिएक्शन नहीं करता है, और यहां आपके पास बन जाएगा C double bond N minus M G B R, और इधर आपके पास लग जाएगा ई टी। इसके बाद इसका क्या करवाना है, हाइड्रोलाइसिस करवाना है। हाइड्रोलाइसिस तो ये यहां से टूटेगा भैया, इधर H H O H O H, तो यहां एक ही कार्बन पे दो एच है तो एच टू इधर से बाहर हो जाएगा, तो इधर तो बन जाएगा ये वाला, ठीक है, ये सी डबल बॉन्ड ओ और ये ई टी जो दिया हुआ है ई टी, दो ओ एच है ना, तो यहां से एच टू बाहर हो जाएगा, और साइड में इधर ये ग्रुप एजिट रह गया ओ सी एच थ्री, और साइड में आपके पास बन जाएगा N H two M G B R. ऐसा ऑप्शन चेक करो कि ऐसा ऑप्शन आपको कहां दिया हुआ है, सी सिक्स एच फाइव है, सॉरी ये सी सिक्स एच फाइव है, सी सिक्स एच फाइव, तो यहां भी क्या हो जाएगा, ये सी सिक्स एच फाइव हो जाएगा। ऐसा ऑप्शन चेक करेंगे तो सी सिक्स एच फाइव के साथ कीटोन बनना चाहिए, ऊपर वाला एजिट रहना चाहिए, ऐसा ऑप्शन है, नीचे वाला ये वाला, first is correct answer. Next ये लो, मैच द कॉलम एक सिंपल सा रिएक्शन है, क्या प्रोडक्ट बना के दिए हुए हैं, ये देखो यहां पे एन टू सी एल की जगह सी एल लगाया है, क्या लिया है C U two C L two, यहां कॉपर पाउडर और एच सी एल लिया है, तो इस रिएक्शन का नाम तो क्या है, सैंडमायर रिएक्शन। इसमें अच्छी यील्ड आती है, गुड यील्ड आती है। इस रिएक्शन का नाम क्या है, गाटरमान। और ये जो रिएक्शन है ना, ETHER की प्रेजेंस में एल्किल हैलाइड की रिएक्शन, ETHER की प्रेजेंस में एरिल हैलाइड की रिएक्शन, इस रिएक्शन का नाम होता है फिटिंग रिएक्शन और इसका नाम है हुर्ज रिएक्शन।
ऐसा ऑप्शन आपको कॉलम मैचिंग चेक करना है तो ए में आएगा आपका सेकंड, ए में सेकंड, और बी में आएगा गाटरमान, बी में फोर्थ, और उसके बाद हुर्ज, इसमें फर्स्ट, और ये जो बच गया वो कौन सा आ जाएगा, फिटिंग रिएक्शन आ जाएगा। ऐसा ऑप्शन अगर चेक करोगे ए में सेकंड आना चाहिए, ए में सेकंड ये ऑप्शन नहीं होगा, ये नहीं होगा, ए में सेकंड यहां दी हुई है, यहां दी हुई है, फिर बी में फोर्थ, बी में फोर्थ, मतलब थर्ड is correct answer. समझाने लायक कुछ नहीं है, एल्किल हैलाइड की सिंपल सी रिएक्शन है ये। Next, ceric ammonium nitrate and CHCl3 alcoholic KOH are used for the identification of functional group present in and respectively. Ceric ammonium nitrate test, इसके बारे में देखो कई क्वेश्चन आएंगे। ये बोलते हैं हम इसको कान टेस्ट। इस टेस्ट को समझे, नाम है ceric ammonium nitrate test, ceric ammonium nitrate test इसका नाम है, ठीक है। किसका टेस्ट है? All alcohol positive with Kahn test. किसका टेस्ट है, इस चीज को आप ध्यान दें, मैंने क्या बोला है, सभी alcohol ceric ammonium nitrate test के लिए क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, चाहे वो वन डिग्री हो, ऑल ALCOHOL का मतलब one degree, two degree and three degree, सभी ALCOHOL देते हैं। और यहां क्या बोल रहा है देखो, ये होता है एन एच फोर का whole twice C E N O three का होल सिक्स, इसको बोलते हैं हम ceric ammonium nitrate, ceric ammonium nitrate. और ये किस कलर का होता है, येलो कलर का कॉम्प्लेक्स होता है। इसकी रिएक्शन में ALCOHOL से करवाता हूं, ALCOHOL में डालता हूं। अब ये वन डिग्री हो सकता है, टू डिग्री हो सकता है, या फिर थ्री डिग्री हो सकता है, कैसा भी ALCOHOL हो, ठीक है। यहां करूंगा तो यहां ALCOHOL को डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते हम, यहां ALCOHOL को अदर फंक्शनल ग्रुप से सेपरेट कर सकते हैं हम। भाई कौन सा फंक्शनल ग्रुप पता है, ALCOHOL फंक्शनल ग्रुप की प्रेजेंस का हम इससे आइडेंटिफिकेशन कर सकते हैं कि ALCOHOL प्रेजेंट है या नहीं है। तो यहां कंपाउंड बनेगा, वो बनेगा C E N O three का होल फोर आर ओ एच का whole twice plus N H four का two N H four N O three, और इसका कलर जो आता है ना वो आता है रेड कलर। तो इससे क्या समझते हैं हम, रेड कलर आएगा। इससे हमारे पास क्या समझ में आया, इससे ये समझ में आया कि जितने भी टाइप के ALCOHOL हैं, वन डिग्री हो, टू डिग्री हो, थ्री डिग्री हो, वो सेरिक अमोनियम नाइट्रेट के येलो Solution को रेड कलर में कन्वर्ट कर देते हैं। अगर सेरिक अमोनियम नाइट्रेट आयन आप किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड में डालते हो और अगर उसका कलर चेंज होता है, येलो से रेड होता है, तो उस ऑर्गेनिक कंपाउंड में ALCOHOL फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है। बट हम इससे ये आइडेंटिफाई नहीं कर सकते कि वो वन डिग्री है, टू डिग्री है या थ्री डिग्री है, क्योंकि सभी टाइप के ALCOHOL देते हैं। Enol negative for this test, ये ध्यान रखना, enol and phenol negative for this test. Enol और PHENOL इस टेस्ट के लिए क्या होते हैं, नेगेटिव होते हैं, मतलब वो टेस्ट नहीं देते। तो ये तो हो गया सेरिक अमोनियम नाइट्रेट टेस्ट। दूसरा एक टेस्ट है carbyl amine test, carbyl amine test, ठीक है, test for one degree amine. अब वन डिग्री एमीन कौन सी, एलिफेटिक या एरोमेटिक? एलिफेटिक भी हो सकती है या फिर एरोमेटिक भी हो सकती है। एलिफेटिक एमीन हो या एरोमेटिक एमीन हो, वन डिग्री एमीन होनी चाहिए। इसकी रिएक्शन C H C L three और के ओ एच से करवाता हूं ना, कार्बिल एमीन टेस्ट है, तो बनता है offensive odour containing a compound जिसका नाम है आइसोसाइनाइड, एल्काइल आइसोसाइनाइड या बेंजीन आइसोनाइट्राइल, ये वाला कंपाउंड बनता है। ऑफेंसिव ओडर आता है, बेकार सा स्मेल आता है, ये कार्बिल एमीन टेस्ट हम इसको बोलते हैं। वन डिग्री एमीन का टेस्ट है, आइसोसाइनाइड टेस्ट भी इसको बोला जाता है, ठीक है। तो अब क्वेश्चन पे आए अपन, क्योंकि क्वेश्चन होगा तभी तो बात बनेगी। सेरिक अमोनियम नाइट्रेट टेस्ट किसके लिए आता है? ALCOHOL के लिए। और C S C L three alcoholic K O H किसके लिए आता है? एमीन का टेस्ट है, वो भी कितने का? वन डिग्री एमीन का। रेस्पेक्टिवली आपको बताना है, तो ALCOHOL और amine, first is correct answer. Next, identify A in the given reaction. तो देखो इधर मैं आपको बता देता हूं कि OH ग्रुप है ना, रिएक्शन OH ग्रुप और ये कार्बन, ये sp3 से कनेक्ट होना चाहिए, sp3 होना चाहिए। इसकी रिएक्शन SOCl2 से करवाते हैं, नाम है कंपाउंड का थायोनिल क्लोराइड, और रिएक्शन होती है SNI, कौन सी? SNI, और उस कार्बन की जगह क्या जुड़ जाता है? Cl जुड़ जाता है। कार्बन की जगह क्या जुड़ जाता है? Cl। Side में क्या निकलता है? SO2 plus HCl। Best method है क्लोराइड बनाने का, क्योंकि साइड प्रोडक्ट जो बनते हैं ना वो कैसे होते हैं? गैसियस होते हैं। तो ये SOCl2 से sp3 पे लगा हुआ OH ग्रुप रिप्लेस हो जाएगा किससे?
Cl से। आप ये रिएक्शन PCl3 से भी करवा सकते हो, यहाँ और क्या ले सकते हो, PCl3 ले सकते हो, और क्या ले सकते हो, PCl5 ले सकते हो, या फिर क्या ले सकते हो, P प्लस सी एल टू भी आप ले सकते हो। तो क्वेश्चंस को हम लगाने जाएं तो समझे क्वेश्चन में ये OH, तो ये कार्बन कौन सा हो गया, sp2, तो डू नॉट सब्स्टिट्यूटेड, ठीक है। ये तो sp2 से बॉन्डेड है तो ये डू नॉट सब्स्टिट्यूटेड, ये तो सब्स्टिट्यूटेड नहीं होगा। बाकी ये वाला OH और ये वाला OH, ये भी sp3 से बॉन्डेड है और ये भी sp3 से बॉन्डेड है, ये दोनों OH सब्स्टिट्यूटेड हो जाएंगे SOCl2 से और वहां पे Cl जनरेट हो जाएगा। तो ऐसा देखें, यहाँ पे Cl, यहाँ पे Cl, ये वाला नहीं होगा, ये वाला नहीं होगा, ये वाला नहीं होगा, आंसर क्या जाएगा, second is correct answer. Next, identify the major product A and B respectively in the following reaction of phenol. तो ये बड़ा सिंपल सा रिएक्शन है, एनसीईआरटी की रिएक्शन है। PHENOL जो है ना, समझें, PHENOL की रिएक्शन यदि मैं Br2 CS2 से करवाऊं, Br2 CCl से 4 से करवाऊं तो क्या होता है, मोनोब्रोमिनेशन होता है। कौन सी रिएक्शन होती है, मोनोब्रोमिनेशन रिएक्शन होती है, वो होती है aromatic electrophilic substitution, aromatic electrophilic substitution reaction होती है। और यदि यही रिएक्शन Br2 water से कराऊं तो क्या होता है, ट्राई ब्रोमिनेशन। ये भी कौन सी होती है, होती ये भी कौन सी है, एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन ही होती है। ये कौन सा डायरेक्टिव है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिव। तो इसमें तो मोनोब्रोमिनेशन होता है, तो एक बार ऑर्थो पे जुड़ जाता है और एक बार पैरा पे जुड़ जाता है। मेजर ऑलमोस्ट रिएक्शन में मेजर कौन सा होता है, ये पैरा वाला होता है। इसमें ट्राई ब्रोमिनेशन होता है, सभी ऑर्थो पैरा पोर्शन पे Br क्या हो जाता है, जुड़ जाता है। और इसकी दूसरी रिएक्शन करवाई है, वो करवाई है CHCl3 और KOH से। आपको पता है ये रिएक्शन कौन सी है, ये रिएक्शन है Reimer Tiemann reaction. Reimer Tiemann reaction, Reimer Tiemann reaction में ऑर्थो पोर्शन पे फॉर्मिल ग्रुप ऐड होता है, तो यहां क्या बनेगा, ये बन जाएगा OH और ये CHO। Ortho portion पे फॉर्मिल ग्रुप जुड़ जाएगा। ऐसा ऑप्शन अगर हम चेक करने जाएं तो ऐसा ऑप्शन अपने पास कहां है, तो देखो इधर फर्स्ट ऑप्शन को चेक करते हैं। फर्स्ट ऑप्शन में है पैरा पोर्शन पे B R A and B respectively आपको पूछा है, तो ये ए और ये बी सही है। इसमें ये वाला मेजर नहीं है क्योंकि हमें माइनर प्रोडक्ट है ये, तो ये नहीं आएगा। इसमें अपोजिट लिख दिए, इसमें अपोजिट लिख दिए, तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा first. Next, What is X in the given reaction? अच्छा क्वेश्चन है। ऑक्सैलिक एसिड, पहले ये C H two O H out of NCERT question पूछा एनटीए ने, ये H, ये O, C O, ये C O और ये O H. This is oxalic acid. Already acidic medium दिया हुआ है, तो यहां पहले रिएक्शन होगी वो होगी एस्ट्रिफिकेशन। कौन सी रिएक्शन होगी? एस्ट्रिफिकेशन। और यहां से ये OH H और ये OH बाहर होगा और बन जाएगा C H two double bond C H two और ये ओ सी ओ और ये सी ओ और ये O। इसके बाद इसको हीट किया है टेम्परेचर, तो यहां होगा pyrolysis of ester type reaction होगी और यहां से इस बॉन्ड का टूटना स्टार्ट होगा। देखो ये इधर से इधर जाएगा, समझ में आ रही बात, ये इधर से इधर जाएगा और ये इधर से इधर जाएगा, तो साइड में तो दो तो CO2 बाहर हो जाएगी, माइनस टू CO2, side में इधर क्या बन गया CH2 double bond CH2। Out of NCERT question है, अलग टाइप का क्वेश्चन है, आंसर इसमें जाएगा वो जाएगा first is correct answer. Next, ठीक है, 8, ये 9 हो गया, ये 10 हो गया। ये क्वेश्चन देखो, identify A and B in the chemical reaction. इस रिएक्शन में आपको आइडेंटिफाई करना है किसको, ए और बी को आइडेंटिफाई करना है। तो थोड़ा सा इस क्वेश्चन में एक तो प्रिंटिंग मिस्टेक है, उसको पहले सही कर लेते हैं। ये ये वाला नहीं है, ये ये वाला है, OCH3 और ये NO2, ये वाला प्रोडक्ट है। ठीक है, हमें एक ही मोल दिया है तो इसी कंसेप्ट में हम रिएक्शन करवा देते हैं, इसको छोड़ देते हैं अपन, जो दिया हुआ है उसी कंडीशन में करवाने की कोशिश करते हैं। कंसेप्ट सीखना है हमें। देखो इधर इस NO2 का क्या लगेगा, माइनस आई लगेगा, और इस OCH3 का भी क्या लग रहा है, माइनस आई लग रहा है, बट ज्यादा माइनस आई किसका होता है, NO2 का ज्यादा माइनस आई होता है। तो ये इलेक्ट्रॉन इधर से इधर मूव होंगे और ये H plus यहां पे आ जाएगा। तो जो A product बनेगा ना, पहले बनेगा ये वाला, और यहां पे कौन चला जाएगा, Cl चला जाएगा। तो A जो प्रोडक्ट बन रहा है ना वो ये वाला बन रहा है, क्या ऐसा बन रहा है क्या, NO2 ये NO2, इस पे आ गया आपके पास H, यहां आ गया Cl और ये OCH3। उसके बाद क्या डाला है, NaI dry acetone, NaI dry acetone, SN2 reaction होती है, कौन क्या नाम है इसका, Finkelstein reaction, halogen exchange reaction, नाम क्या है इसका, हेलोजन एक्सचेंज रिएक्शन इसका नाम है। तो यहां से I minus attack करेगा और Cl को क्या कर देगा, बाहर कर देगा, और ये बन जाएगा OCH3 NO2, और इधर आ गया आपके पास I और NaCl की PPT बन जाएगी। तो ऐसा ऑप्शन अगर हम चेक करना चाहें तो Cl जुड़ा है ऊपर की तरफ, NO2 रहेगा नीचे की तरफ और Cl की जगह I आएगा। ऐसा ऑप्शन आप देखोगे तो फोर्थ आपके पास ऑप्शन है, fourth is correct answer. Next, the correct order of the following compound showing increasing tendency toward nucleophilic substitution reaction. Aromatic compound है तो कौन सी रिएक्शन की बात हो रही है, ARSN2 की बात हो रही है। न्यूक्लियोफाइल अटैक करेगा ना, तो यहां पे इसका अटैक करना ही, ये अटैक करेगा इस पे, ये वाली क्या होती है, स्लो और आरडीएस स्टेप होती है। तो इस पे जितना ज्यादा पॉजिटिव चार्ज आएगा ये न्यूक्लियोफाइल उतना ही जल्दी क्या करेगा, अटैक करेगा, रेट ऑफ रिएक्शन उतनी ही फास्ट होगी। तो देखो यहां पे पॉजिटिव है, यहां इस NO2 का माइनस आर लग रहा है तो इसके कारण पॉजिटिव यहां भी आया, यहां भी आया और यहां भी आया। यहां भी इस NO2 का माइनस आर काम कर रहा है, यहां भी माइनस आर काम कर रहा है, तो इसके कारण पॉजिटिव आएगा, इसके कारण भी क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। यहां पे इस NO2 का भी माइनस आर काम करेगा, इसका भी माइनस आर काम करेगा, इसका भी माइनस आर काम करेगा, तो पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिव। तो सबसे ज्यादा देखनी, या फिर बोल दूं rate of ARSN2 increase when electron withdrawing group increase at orthopara position with respect to respect to halogen. तो यहां एक NO2 है पेरा पे, यहां एक ऑर्थो पे एक पेरा पे, यहां दो ऑर्थो पे एक पेरा पे, तो इधर से इधर जा रहा हूं तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप क्या हो रहे हैं, इंक्रीज हो रहे हैं। रेट ऑफ रिएक्शन भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। मोस्ट रिएक्टिव कौन रहेगा, फोर्थ रहेगा। ऐसा ऑप्शन ही आपको एक दिया हुआ है, third is correct answer. Next, The missing reagent P को बहुत शानदार क्वेश्चन, बेहतरीन क्वेश्चन है, अब तक के क्वेश्चन में से करवाया वो। एक कंपाउंड है, ये वाला कंपाउंड है, इस कंपाउंड का नाम है थैलिक एनहाइड्राइड। कंपाउंड का नाम क्या है? Phthalic anhydride. P आपको आइडेंटिफाई करना है, पिंक कलर आएगा तो इस ये टेस्ट है फिनोल्थेलिन, फिनोफ्थेलिन टेस्ट, ठीक है, टेस्ट यूज्ड फॉर PHENOL, ठीक है, किसके लिए यूज में लेते हैं? PHENOL के लिए यूज में लेते हैं, ठीक है। Para portion of phenol must be vacant. Para portion पे क्या होता है? सब्स्टिट्यूशन होता है, तो ये भी PHENOL है, ये भी PHENOL है। रिएक्शन क्या होती है, पहले हम रिएक्शन को देखते हैं, उसके बाद हम बात करते हैं इसकी कि रिएक्शन होगी क्या। तो अब सिंपल सा क्वेश्चन है, देखो ये वाला है, ये दिया हुआ आपको, ठीक है, ये वाला दिया हुआ है, इसकी रिएक्शन PHENOL के दो मोल से होती है, O H H H O H O H। Reaction किसकी प्रेजेंस में होती है? कंसंट्रेट H2SO4 की प्रेजेंस में होती है, और यहां से ये H2 क्या हो जाता है? बाहर हो जाता है। और ये रिएक्शन कौन सी है? एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है। तो पहले कंपाउंड बनता है ना ये वाला, ये वाला कंपाउंड बनता है, तो इसकी पैरा पोर्शन पे रिएक्शन हो रही है और इतना बड़ा ग्रुप जुड़ रहा है। अब ये जो है कंपाउंड है वो कैसा है? कलरलेस। अब जैसे ही मैं इस पे NaOH डालूंगा, मतलब बेस डालूंगा, तो कौन सा कलर नजर आएगा मुझे? पिंक कलर नजर आएगा। और वापस से इसको एसिड में डालूंगा तो ये वापस क्या हो जाएगा? कलरलेस हो जाएगा। तो ये फिनोफ्थेलिन टाइप स्ट्रक्चर हो जाएगी। ये तो फिनोफ्थेलिन है, ये जो कंपाउंड है ना ये फिनोफ्थेलिन है, ये फिनोफ्थेलिन है। चलो इतनी कहानी हमें समझ में आई। अब इसमें प्रॉब्लम क्या है वो समझो कि रिएक्शन कब होगी। PHENOL का टेस्ट है, PHENOL का पैरा पोर्शन क्या होना चाहिए, खाली होना चाहिए, क्योंकि PHENOL की पैरा पोर्शन पे रिएक्शन हो रही है, वहां कोई ग्रुप नहीं होना चाहिए और वहां स्टेरिक हिंड्रेंस भी नहीं होनी चाहिए, तभी रिएक्शन होगी। ऑप्शन को चेक करने जाओ, PHENOL है, पैरा इसका क्या है, खाली है। PHENOL है, इसका पैरा खाली नहीं है, ये नहीं देगा। PHENOL है, इसका, इसके पैरा पे ये मिथाइल लगा हुआ है, इसके पे ये लगा हुआ है, ये भी नहीं होगा। ये PHENOL है, इसकी पैरा पोर्शन खाली है, बट यहां स्टेरिक हिंड्रेंस है, तो इसका मतलब Best आंसर चूज करें तो ये वाला कंपाउंड ये टेस्ट देगा। इसमें कुछ नहीं होगा, ये सेम रिएक्शन होने लग जाएगी, बस यहाँ पे ये इथाइल, ये इथाइल लग जाएगा, यहाँ भी इथाइल लग जाएगा और यहाँ भी इथाइल लग जाएगा। फिनोफ्थेलिन टेस्ट है, PHENOL का टेस्ट है, पूरा बता दिया है। एच टू एसिडिक मीडियम में कलरलेस होगा, बेसिक डालूंगा पिंक कलर अपीयर होगा। Test for phenol, phthalein test बोलते हैं हम इसको। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है। What is the major product of the following reaction. तो यहां देखो H plus है ना, अटैक करेगा तो पहला कंपाउंड क्या बनेगा, ये वाला बन जाएगा क्या, C H three C O H two positive और ये सी एच थ्री, ये बाहर हो जाएगा क्योंकि ये क्या है, गुड लिविंग ग्रुप है, ये गुड लिविंग ग्रुप है, तो ये जैसे ही बाहर होगा ये बन जाएगा सी एच थ्री और ये पॉजिटिव। अब इसमें कार्बोकेटाइन बना है, एस एन वन रिएक्शन से मैं बात कर रहा हूं, रीअरेंजमेंट की पॉसिबिलिटी इसमें क्या आ जाएगी, प्रेजेंट हो जाएगा। होगा या नहीं होगा, इसके पास कितने अल्फा हाइड्रोजन है, इसके पास फोर अल्फा हाइड्रोजन है। यदि मैं यहां से वन टू हाइड्राइड शिफ्ट करवाता हूं, हाइड्राइड शिफ्ट करवाता हूं तो क्या स्टेबल बनेगा या नहीं बनेगा। ये सी एच थ्री हो गया और ये यहां पे एच और ये पॉजिटिव यहां। अब इसके पास देखो दो हाइड्रोजन यहाँ पे है, दो यहाँ पे, एक यहाँ पे, फाइव अल्फा हाइड्रोजन है, डेफिनेटली स्टेबल बन चुका है। और अब Cl minus इस पे क्या कर जाएगा, अटैक कर जाएगा और फाइनली जो प्रोडक्ट बनेगा आपके पास वो बनेगा सी एच थ्री, ये और ये Cl। ऐसा ऑप्शन अगर आप चेक करोगे तो फर्स्ट ही ऑप्शन आपको ऐसा मिल जाएगा, तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट, ये सिंपल सा रिएक्शन, यहाँ GRIGNARD REASENT नहीं बनेगा, डीहेलोजिनेशन।
ठीक है, और यहां से ये Mg इन दोनों Br2 को बाहर कर देगा और रिंग का फॉर्मेशन हो जाएगा। आंसर MgBr2 side में बाहर हो जाएगा। समझ में आ रही बात? क्योंकि रेडिकल रिएक्शन होती है, पहले रेडिकल जनरेट होता है और ये दोनों रेडिकल जैसे बनेंगे कंबाइन हो जाएंगे, ये वाला कंपाउंड बना देंगे। ऐसा आंसर दिया हुआ है क्या आपको? एक तरफ सी एच थ्री है और एक तरफ इथाइल है, और तो ये second is correct answer. Next, ये भी एक बेहतरीन क्वेश्चन है, the increasing order of the boiling point of the major product A B and C of the following reaction. तो देखो ये वो क्या है, पेरोक्साइड, ये क्या है पेरोक्साइड, और ये एच बी आर। तो ये कौन सा रूल लगेगा, एंटी मार्कोनिकोव कौन सी रिएक्शन होगी, फ्री रेडिकल एडिशन रिएक्शन। कौन सी reaction, free radical addition reaction. Double bonded पे बी आर ग्रुप वहां जाएगा जहां नंबर ऑफ हाइड्रोजन ज्यादा है, तो इसमें तो एडिशन रिएक्शन होगी फ्री रेडिकल, तो इसमें तो ये बन जाएगा, यहां हाइड्रोजन ज्यादा है तो यहां बी आर जाएगा और यहां एच जाएगा। ये लो, इसमें एच बी आर, ये कौन सी रिएक्शन होगी, ये पेरोक्साइड इफेक्ट है, इसमें होगी इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। तो ये इधर से इधर और ये H और Br वहां जाएगा जहां नंबर ऑफ हाइड्रोजन कम है, तो इसमें ये H या H यहां जाएगा, जब ये इधर से इधर घुमाएगा तो नेगेटिव, नेगेटिव पे H plus और इधर कौन चला जाएगा Br minus, तो इसमें बनेगा ये वाला। इसमें सिमेट्रिकल है तो ये यहां से यहां, ये H plus, ये भी कौन सी है इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन, इसमें क्या बन जाएगा ये वाला H और ये Br। तो ये तो क्या है वन डिग्री, ये थ्री डिग्री और ये टू डिग्री हेलाइड आपके पास बन गया है। अब इनका प्रोडक्ट तो बना लिया है, बट इनको अरेंज करना है बॉइलिंग पॉइंट पे, ठीक है। तो वो कैसे करेंगे, देखिए आप इधर बॉइलिंग पॉइंट की हम बात करने जाएंगे तो एक तो बना ये वाला ए, एक बना ये वाला बी और एक बना ये वाला जो बना आपके पास ये सी वाला।
ठीक है। डायपोल डायपोल अट्रैक्शन होगा क्या, क्योंकि HALOGEN क्या है, एल्किल हैलाइड क्या है, डायपोल डायपोल, तो have dipole dipole van der Waals force. कौन सा वान डर वाल्स फोर्स रखेंगे, dipole dipole van der Waals force रखेंगे। अब देखो strength of dipole dipole is directly proportional to molecular weight, inversely proportional to branching और directly proportional to surface area. जितनी ज्यादा ब्रांचिंग बढ़ेगी ना, स्ट्रेंथ ऑफ डायपोल डायपोल उतना ही कम हो जाएगा। और ये बोलता हूं स्ट्रेंथ ऑफ डायपोल डायपोल है ना, स्ट्रेंथ ऑफ डायपोल डायपोल अगर इंक्रीज होती है तो बॉइलिंग पॉइंट भी क्या होता है, इंक्रीज होता है। यहां तक क्लियर। अब देखो इसमें कोई ब्रांचिंग नहीं है, स्ट्रेट चेन है। इसमें यहां पे ये दो ब्रांचिंग आ गई, इसमें केवल एक ब्रांचिंग आ गई, तो स्ट्रेंथ ऑफ डायपोल डायपोल का ऑर्डर क्या रहेगा, स्ट्रेंथ ऑफ डायपोल डायपोल सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ डायपोल डायपोल की किसमें रहेगी, ए में, फिर सी में, फिर बी में। बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा ए का, फिर सी का, फिर बी का, क्योंकि स्ट्रेंथ डायपोल डायपोल बढ़ेगा तो वन बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ेगा। तो ए सी बी आंसर आएगा। देखें ऐसा ऑप्शन आपको दिया हुआ है क्या, सबसे ज्यादा ए का, फिर सी का, फिर बी का। Fourth is correct answer. Next, the increasing order of boiling point of the following compound. चलो ठीक है, PHENOL आपको दिए हुए हैं और PHENOL का आपको बॉइलिंग पॉइंट बताना है, PHENOL का आपको बॉइलिंग पॉइंट बताना है। तो ये देखो, ये दोनों जो कंपाउंड है ना, ये कौन सी रखेंगे, इंटर मॉलिक्यूलर एच बॉन्डिंग। कौन सी रखेंगे, इंटरमोलिकुलर एच बॉन्डिंग रखेंगे। और ये वाले जो दोनों है ना, वो कौन सी रखेंगे, ये यहां इंटरमोलिकुलर एच, एच बॉन्डिंग होगी, मतलब maximum number of hydrogen bonding होगी यहां पे होगी, सबसे ज्यादा होगी। देखो इधर O H N O two जो है ना, वो ऐसे जुड़ेगा, O H N O two और ये O H N O two, तो यहां हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है, ये वाली हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी तो एसोसिएशन बढ़ेगा, एसोसिएशन बढ़ेगा तो बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ये इसमें भी हो रही है, OH NH2 और यहां भी NH2 और ये OH। तो इन दोनों में इंटरमोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है, जुड़ रहे हैं, ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है। अब इनमें जो होगा, इनमें स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्डिंग किसमें होगी, इन दोनों में से स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्डिंग किसमें होगी? तो डेफिनेटली यहां जो बॉन्ड बन रहा है वो H और ऑक्सीजन, H और ऑक्सीजन, यहां H और नाइट्रोजन, तो स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्डिंग इसकी हुई। या फिर वैसे देख लो, यहां इसका डायपोल मोमेंट चलेगा ऐसे चलेगा और इसका डायपोल मोमेंट ऐसे चलेगा, तो दोनों का ये प्लस are है और ये भी विड्रॉ कर रहा है माइनस are, तो डायपोल मोमेंट एक ही डायरेक्शन में है। इसका ऐसे चल रहा है, इसका भी ऐसे चल रहा है, इसका ऐसे चलेगा, इसका भी ऐसे चलेगा, इसका ऐसे चलेगा और इसका भी ऐसे चलेगा। तो मैक्सिमम डायपोल मोमेंट भी किसका है, सेकंड का है, ठीक है। तो उससे भी हम कर सकते हैं, मैक्सिमम डायपोल मोमेंट भी हम सेकंड का है उससे भी कर सकते हैं, हाइड्रोजन बॉन्डिंग से भी कर सकते हैं क्वेश्चन को। तो मैक्सिमम डायपोल मोमेंट है वो सेकंड का है, एक ही डायरेक्शन में पूरा डायपोल मोमेंट जा रहा है। यहां तक समझ में आ गया ना। अब वापस देखते हो, इसको समझे, OH प्लस आर लग रहा है तो डायपोल मोमेंट इस डायरेक्शन में, NO2 का माइनस आर लग रहा है इस डायरेक्शन में, इसका डायपोल मोमेंट आया इस डायरेक्शन का, यहां इसका प्लस आर ये वाला और इधर ये वाला, इसका प्लस आर, इसका भी प्लस आर ये वाला, इसका प्लस आर और इसका भी प्लस आर ये वाला। अब maximum dipole moment strong hydrogen bonding, strong H bonding, जितना डायपोल मोमेंट होगा डायपोल डायपोल उतना ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग होगा, एच बॉन्डिंग में हो रही है, तो मैक्सिमम मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट जो आएगा वो आएगा सेकंड का। उसके बाद इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, एच बॉन्डिंग, तो फिर किसका आ जाएगा, थर्ड का। अब इसमें और इसमें बात करें तो ये भी हाइड्रोजन बॉन्डिंग दिखाएगा, ये वाला हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं दिखाएगा। ये कैसे दिखाएगा, देखो OCH3 और ये OH, तो इसका ऑक्सीजन और ये H जुड़ जाएंगे, ये जुड़ जाएगा, तो ये भी क्या दिखा रहा है, इंटरमोलिकुलर। तो इसका क्या रहेगा, मिनिमम रहेगा, क्योंकि इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं हो रही है, आपस में नहीं हो रही है, OH OH तो जुड़ेगा ही जुड़ेगा। तो थर्ड हो गया, उसके बाद फोर्थ हो गया, सबसे कम किसका हो गया, फर्स्ट का हो गया। ऐसा ऑप्शन चेक करें भैया, सेकंड का मैक्सिमम, उसके बाद third, fourth, first, second is correct answer. Next, Which of the following alcohol derivative of alcohol, following derivative of alcohol is unstable in aqueous base? Aqueous base में अनस्टेबल कौन सा है? तो देखो इधर ये भी बेस है, ये भी बेस है, नो रिएक्शन मतलब क्या हो जाएगा? स्टेबल। जब रिएक्शन नहीं हो रही तो स्टेबल है। इसकी बात करूं तो ये भी बेस है और बेस में ये भी क्या रहेगा? स्टेबल। इसकी बात करूं ये भी बेस है और बेस में ये भी क्या रहेगा? स्टेबल रहेगा। बट इसमें अगर मैं OH माइनस डालूंगा तो ये इलेक्ट्रॉन इधर से इधर जाएंगे तो यहां पॉजिटिव चार्ज आएगा, उस पे ये अटैक कर जाएगा। मतलब ये एस्टर है, ester undergo hydrolysis in basic medium और क्या बनाएगा? बनाएगा MECO minus Na plus salt बन जाएगा, साइड में क्या बन जाएगा? ROH। और इस रिएक्शन का नाम हम बोलते हैं सपोनिफिकेशन। तो कौन सा अनस्टेबल है? सेकंड अनस्टेबल है। Next, which of the following compound will form the precipitate with aqueous AgNO3 solution most readily? Most readily कौन सा करेगा? तो देखो इधर ये हेलाइड है, यहां Cl लगा दिया, AgNO3 डाल दिया, यहां से किसकी पीपीटी बनती है? AgCl की क्या बन जाती है? पीपीटी। अब यहां पे पीछे क्या बचा? R plus. Stability of carbocation increase होती है, rate of reaction with AgNO3 क्या हो जाती है? इंक्रीज हो जाती है। जितना ज्यादा स्टेबल कार्बोकेटाइन बनेगा ये Cl उतना ही जल्दी यहां से बाहर निकलेगा और पीपीटी का फॉर्मेशन उतना ही फास्ट होगा। तो सीधा सा है, जितना ज्यादा स्टेबल कार्बोकेटाइन बनेगा एक्वस AgNO3 के साथ पीपीटी उतनी ही जल्दी बनेगी। अब अपने क्वेश्चन पे आओ, ये कंसेप्ट हो गया। क्वेश्चन पे चलते हैं अपन, क्वेश्चन पे चलें तो देखो इधर यहां से जाएगा तो ये पॉजिटिव चार्ज, यहां से जाएगा ये पॉजिटिव चार्ज, यहां से जाएगा ये पॉजिटिव चार्ज और यहां से जाएगा ये पॉजिटिव चार्ज। अब इनमें से मोस्ट स्टेबल कार्बोकेटाइन आपको सर्च करना है, तो ये स्टेबल बाय रेजोनेंस, ये भी स्टेबल बाय रेजोनेंस, ये भी स्टेबल बाय रेजोनेंस, और ये do not stable by reso. तो ये तो कैसा हो गया, लीस्ट रिएक्टिव हो गया। अब इसमें ये कौन सी बॉन्डिंग हो रही है, two P two P back bonding हो रही है क्या? अब इसमें भी कौन सी बॉन्डिंग हो रही है, two P two P back bonding हो रही है, बट ऑक्सीजन बढ़िया डोनर है या नाइट्रोजन बढ़िया डोनर है? नाइट्रोजन ज्यादा इजी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी डोनेट करता है क्योंकि उसकी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी कम है। ऑक्सीजन के नखरे होते हैं, वो आसानी से इलेक्ट्रॉन डेंसिटी नहीं डोनेट करता है, तो इन दोनों में ज्यादा ये है। अब इसमें क्या है ना, इसमें ये है ना, ये इसको दे तो रहा है बट इस नाइट्रोजन के लोन पर also involve in ring, nitrogen के लोन पर रिंग में भी डीलोकलाइज हो रहे हैं, तो मतलब इधर केवल 50% रेजोनेंस दे पाएगा, 50% रेजोनेंस कौन ले जाएगा, ये रिंग ले जाएगी। तो यहां ज्यादा स्टेबल नहीं हो रहा कार्बोकेटाइन। मोस्ट स्टेबल कार्बोकेटाइन यहां हो रहा है, ये 100% वन डायरेक्शन में डोनेट करेगा, ये भी 100% कर रहा है, बट ऑक्सीजन से ज्यादा अच्छा डोनर कौन है, नाइट्रोजन। तो आंसर जाएगा third. Next, the major product be in the following reaction. एक आपको रिएक्शन दी हुई है, कंपाउंड दिया हुआ है C H three C H two C H C H three C H two O और ये C H two C H three, ये कंपाउंड आपको दिया हुआ है और इसकी रिएक्शन करवाई है किससे, एच बी सॉरी, इसकी रिएक्शन करवाई है एच आई से और हीट, तो ALCOHOL बना। ALCOHOL की रिएक्शन किससे करवानी है, H two S O four से करवानी है। चलो ठीक है, अब यहां रिएक्शन करवाऊंगा ना, तो सबसे पहले देखो रिएक्शन आपने किससे करवाई थी, एच आई से करवाई है, एच आई। तो पहले H plus इस पे अटैक करेगा, क्या बनाएगा, C H three C H two C H C H three C H two O H positive C H two C H three. अब एच आई आएगा, एच आई का कौन आएगा, आई माइनस। क्या सर्च करेगा, S N two. S N two इधर इजी वे में होगी या इधर इजी वे में होगी, जिधर स्टेरिक हिंड्रेंस कम है तो ये इधर अटैक करेगा और इधर बाहर कर देगा। तो इधर जो पहला प्रोडक्ट बनेगा ना वो बनेगा C H three C H two C H C H three C H two O H, और साइड में जो बनाना वो बन गया C H three C H two I. ये आपका ALCOHOL बन गया जो वो बता रहा है।
ये आपका ALCOHOL बन गया जो क्वेश्चन में आपको बताया जा रहा है। अब इसकी रिएक्शन, इसकी रिएक्शन किससे करवानी है? H2SO4 heat से करवानी है। एलिमिनेशन होगा, H2SO4 dehydrating agent है। यहां तक क्लियर। अब मैं इसको मिटा रहा हूं, एक बार देख लें रिएक्शन को क्या हुआ है, देखें। तो ALCOHOL जो बनाना आपके पास वो ये वाला ALCOHOL बन गया। अब यहां आपको H2SO4 और हीट, ये क्या है? डीहाइड्रेटिंग एजेंट, क्या बाहर करेगा? H2O via E1। कौन सी मैकेनिज्म लगेगी? E1 लगेगी। H plus यहां पे अटैक करेगा, ये बाहर निकलेगा, फिर बनेगा CH3 CH2 CH CH3 CH2 positive. अब इसमें होगा वन टू हाइड्राइड शिफ्ट, इसमें कार्बोकैटायन का शिफ्ट होगा और ये H इधर से इधर जाएगा, फिर बनेगा CH3 CH2 C CH3 positive और ये CH3। फिर आपको कार्बोकैटायन के रेस्पेक्ट में उस अल्फा हाइड्रोजन को रिमूव करते हैं जिससे स्टेबल एल्कीन बनती हो फॉर मेजर प्रोडक्ट। उस एल कार्बोकैटायन के रेस्पेक्ट में उस अल्फा हाइड्रोजन को रिमूव करना है जिससे स्टेबल एल्कीन बनती हो। तो इससे क्या बनेगा, ये H और ये यहां से यहां, और फाइनली जो प्रोडक्ट आएगा ना वो आएगा C H three C H double bond C C H three और ये सी एच थ्री। अब इसके पास अगर देखोगे तो नाइन अल्फा हाइड्रोजन आई है एल्कीन के पास, तो इससे बनेगा मेजर। इसको हटाओगे तो इधर से क्या बनेगा, इधर से बनेगा माइनर, उधर से मेजर। देखें ऑप्शन है क्या ऐसा अपने पास? ऐसा ऑप्शन अगर चेक करने जाओगे तो ऐसा ऑप्शन आपको मिलेगा फोर्थ में, तो fourth is correct answer. Next, the decreasing order of reactivity of the following organic compound towards AgNO3 solution. तो अभी मैंने बोला था स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकैटायन, तो यहां देखो पॉजिटिव, यहां एरोमेटिक कार्बोकैटायन बन रहा है क्या, इसमें भी यहां से यहां एरोमेटिक प्लस ये इधर से इधर जाएगा ना, तो ये इधर से इधर प्लस क्या आ रहा है, रेजोनेंस। इसमें ओनली हाइपर कॉन्जुगेशन से स्टेबल हो रहा है H से, और इसमें इसका क्या लग रहा है, माइनस आई लग रहा है, लीस्ट स्टेबल।
ये वाला मोस्ट स्टेबल बाय रेजोनेंस, तो सबसे ज्यादा जल्दी कौन देगा? बी, फिर एरोमेटिक ए, फिर सी, सबसे कम हो जाएगा डी, तो सबसे फास्ट कौन देगा? B A C D. Answer इसका भी क्या जाएगा? फर्स्ट। सिंपल एजिनो थ्री के पीछे पड़ा हुआ भैया। The number of chiral centre present is, ये कंपाउंड है, इसमें कितने कायरल सेंटर प्रेजेंट होंगे रिएक्शन करवाने के बाद ये बताना है। पहले नहीं बताना कि रिएक्शन आपने करवा दी उसके बाद कितने कायरल सेंटर इसमें प्रेजेंट होंगे, ये बता रहा है। तो देखो ऑलरेडी एक कायरल सेंटर तो प्रेजेंट है ही, एक तो ये है, एक ये है, एक ये है। देखो अभी मैंने शुरू में रिएक्शन बताई थी इसके साथ, यहां नेगेटिव चार्ज है, ये इधर से इधर जाएगा और ये अटैक करेगा, तो पहला कंपाउंड ये बनेगा क्या? C H three C H C H three और सी, और यहां पे आ गया ये ई टी, क्योंकि इसको मैंने लिख दिया E T M G B R, ठीक है। और इधर हाइड्रोलाइसिस और यहां बन जाएगा, ये बन जाएगा सी डबल बॉन्ड ओ और साइड में बन जाएगा N H two M G B R. शुरुआत यहीं से की, अपने पीछे क्वेश्चन बताया इसका। ये आपके पास बना ए, इसकी रिएक्शन वापस से किससे करवाई? C H three M G B R से, तो वापस कीटोन पे रिएक्शन होगी, ये यहां से यहां जाएगा और उसके बाद क्या करवाया है? हाइड्रोलाइसिस, तो यहां पे एच सप्लाई हो जाएगी, तो फाइनली जो प्रोडक्ट बनेगा ना वो ये वाला बनेगा, यहां C H three C H C H three C, ये ई टी ओ एच और ये सी एच थ्री। इसमें बताने हैं कि कितने कायरल सेंटर बने हैं। तो ये वाला कायरल सेंटर है, ये वाला कायरल सेंटर है, ये वाला कायरल सेंटर है और ये वाला कायरल सेंटर है। होपफुली कायरल सेंटर सभी जानते होंगे। sp3 carbon होना चाहिए, कायरल कार्बन की हमें बात की है, chiral centre sp3 centre, sp3 carbon या sp3 कोई भी किसी भी एटम का सेंटर हो सकता है जिसमें फोर डिफरेंट ग्रुप अरेंज हो। तो यहाँ पे वन टू थ्री फोर, तो आंसर कितना जाएगा? One two three four, zero zero four इसका आंसर जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट। तो नाउ हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 22 की। क्वेश्चन नंबर 20 में दिया हुआ है the major product in the following reaction, major product in the following reaction, following reaction. आपको एक हेलाइड दिया हुआ है, उसकी रिएक्शन करवाई है टर्शी ब्यूटाइल ALCOHOL से इन प्रेजेंस ऑफ हीट। अब यहां कंफ्यूज होने का मटेरियल ये है कि ये जो बेस है वो इस फॉर्म में नहीं है, टर्शी ब्यूटॉक्साइड इस फॉर्म में होता तो हम इसको बल्की बेस मानते, bulky base and remove less Remove less hindered beta hydrogen. But ये ऐसा नहीं है, यहाँ पे हमें ब्यूटॉक्साइड आयन नहीं दिया हुआ है, स्ट्रॉन्ग बेस नहीं दिया हुआ है, हमें यहाँ पे दिया हुआ है वीक बेस। कैसा बेस है? वीक बेस दिया हुआ है। तो वीक बेस की प्रेजेंस में रिएक्शन कौन सी होती है? E1 मैकेनिज्म होती है, जो कि वाया कार्बोकेटाइन प्रोसीड होती है। तो यहाँ जो मैकेनिज्म होगी वो होगी E1 मैकेनिज्म, और E1 मैकेनिज्म से जब क्वेश्चन करवाएंगे तो देखो क्या आएगा। ये वाला कंपाउंड आपको दिया हुआ है, ठीक है, और यहां से आई, सबसे पहले लिविंग ग्रुप बाहर निकलेगा और कार्बोकेटाइन का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है, और यहां ये आ जाएगा पॉजिटिव चार्ज कार्बोकेटाइन। नाउ अभी इसके पास कितने अल्फा हाइड्रोजन है? इसके पास अल्फा हाइड्रोजन है 4 अल्फा हाइड्रोजन। अब इसमें होगा 1 2 हाइड्राइड शिफ्ट, इसमें हो जाएगा 1 2 हाइड्राइड शिफ्ट, और ये हाइड्रोजन इधर से इधर आएगा और इसके बाद बन जाएगा ये वाला, ये लो। अब आपको वो अल्फा हाइड्रोजन हटानी है with respect to carbocation by which stable alkene are formed. तो यहां से इस H को अगर मैं रिमूव करूंगा तो इधर से मोर स्टेबल एल्कीन बनेगी और फाइनली जो प्रोडक्ट हमारे पास ऑब्टेन आएगा वो ये वाला आ जाएगा, इधर इथाइल और इधर मिथाइल। ऐसा ऑप्शन अगर हम चेक करें तो ऐसा ऑप्शन हमारे पास कहाँ पे दिया हुआ है? ऐसा ऑप्शन हमारे पास ये वाला ऑप्शन है, ये सिंगल बॉन्ड है और ये आंसर आ जाएगा अपने पास, थर्ड इज करेक्ट आंसर। तो इसका आ जाएगा थर्ड करेक्ट आंसर, मैकेनिज्म हुई है E1 से। ओके, तो अभी the decreasing order of reactivity of S N O two, S N two के लिए रिएक्टिविटी बतानी है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन की। तो SN2 के लिए रिएक्टिविटी का कंसेप्ट वही है, देखो यहां पे कोई Cl लगा हुआ है और ये Cl लगा हुआ है, ऐसा कंपाउंड है। अगर इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगा हुआ है, सिंपल है, और इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप लगा हुआ है, तो इधर से इधर जाता हूं ना तो SN2 इंक्रीज होती है क्योंकि ट्रांजिशन स्टेट की स्टेबिलिटी क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। इधर से इधर जाऊंगा ना तो SN1 इंक्रीज होगी क्योंकि स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटाइन क्या होती है, इंक्रीज होती है। स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटाइन क्या होती है, इंक्रीज होती है।
तो हमें तो SN2 की बात कर रहा है, ठीक है। SN2 में मैंने बोला इंक्रीज होगी थर्मल क्योंकि ट्रांजिशन स्टेट की स्टेबिलिटी बढ़ेगी। तो पीछे क्वेश्चन में आते हैं, देखो ये तो सिंपल है, ठीक है, कंसेप्ट मैंने समझा दिया। अब मैं लगाता हूं, इस NO2 का क्या लगेगा, माइनस आर, इसका क्या लगेगा, माइनस आई, यहां इसका माइनस आई, इसका यहां माइनस आर, क्योंकि ये पैरा पोर्शन पे, ये मेटा पे है, यहां माइनस आई और माइनस आई। सबसे पहले माइनस आर, तो माइनस आर यहां भी लग रहा है, माइनस आर यहां भी लग रहा है, दोनों जगह माइनस आर सेम लग रहा है, बट यहां माइनस आई ज्यादा लग रहा है। ये तो कॉमन हो गया ना, माइनस आर यहां जितना लग रहा है उतना यहां लग रहा है, बट यहां माइनस आई ज्यादा लग रहा है क्योंकि पास में है। तो सबसे ज्यादा सेकंड, उसके बाद थर्ड, सेकंड, उसके बाद थर्ड और उसके बाद फोर्थ, और सबसे कम कौन सी आ जाएगी, फर्स्ट। ऑप्शन ऐसा देखें तो जाएगा second is correct answer. Next, consider the following reaction. The product P give positive ceric ammonium nitrate test. This is because of the presence of which of these group. यहां इस कंपाउंड की रिएक्शन P से इससे करवाई है, क्रोमिक एनहाइड्राइड से, CrO3 से रिएक्शन करवाई है, तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है ये। और वन डिग्री ALCOHOL को कहां भेजता है, एल्डिहाइड में। टू डिग्री ALCOHOL को किसमें भेजता है, कीटोन में। और थ्री डिग्री ALCOHOL का ऑक्सीडेशन नहीं करता है कौन, क्रोमिक एनहाइड्राइड। तो बोल रहा है कि कौन सा ग्रुप बोला है द प्रोडक्ट जो बनेगा पी वो positive ceric ammonium nitrate test देता है। तो ये किसका टेस्ट है, ALCOHOL का टेस्ट है, हमने पीछे बात की है। This is because of the presence of which of these OH group, कौन सा OH ग्रुप उसमें प्रेजेंट होगा। तो इसको सोल्व करूं ना, तो देखो इधर में जैसे ही इसकी रिएक्शन कराऊंगा ना, जैसे मैं इसकी रिएक्शन कराऊंगा किससे, CrO3 से, मिट जा तो यार, CrO3 chromic anhydride, तो ये तो PHENOL है, तो ये तो क्या रहेगा, नॉन रिएक्टिव। ये टू डिग्री ALCOHOL है, ये वन डिग्री ALCOHOL है और ये थ्री डिग्री ALCOHOL है, ये भी क्या रहेगा, नॉन रिएक्टिव, ये भी रिएक्ट नहीं करेगा। तो फाइनली जो प्रोडक्ट बनेगा ना वो इधर OH लग जाएगा और यहां पे ये डबल बॉन्ड ओ में कन्वर्ट हो जाएगा, ऑक्सीडाइज हो जाएगा, इधर ये बनेगा और ये डबल बॉन्ड और ये यहां पे आपके पास बन जाएगा C H two C O H, किसमें बदल जाएगा, एल्डिहाइड में, और ये वाला एजिट रह जाएगा C H three O H. Three degree के साथ रिएक्ट करता नहीं है, PHENOL के साथ रिएक्ट नहीं करेगा, थ्री डिग्री के साथ रिएक्ट नहीं करेगा, नॉन रिएक्टिव पार्ट है। अब ये वाला कान टेस्ट शो दे रहा है, सेरिक अमोनियम नाइट्रेट दे रहा है, तो उसके लिए रेस्पॉन्सिबल कौन सा ग्रुप है, ये वाला OH ग्रुप रेस्पॉन्सिबल है, इसको बी बोला है, तो आंसर जाएगा B only. Next, the mechanism of S N one reaction is given. S N one आपको रिएक्शन दी हुई है और ये आपको बोला हुआ है। तो देखो यहां एस एन वन में क्या होता है, पहले इसको समझे। एस एन वन किसमें फेवर होती है, वीक न्यूक्लियोफाइल में फेवर होती है। एस एन वन में क्या होता है, ये जो आर और ये एल्किल हैलाइड है, और यहां से ये आर इस पे पॉजिटिव पोल और ये एक्स माइनस, ये है टाइट आयन पेयर। ये क्या है, ये मैंने ये जो लाइन लगाया ये क्या है, सॉल्वेंट सेपरेशन। पूरी तरह सेपरेशन नहीं हुआ है, बट सॉल्वेंट इनको क्या कर रहा है, सेपरेट कर रहा है। तो यहां पे क्या होता है कि न्यूक्लियोफाइल जो है ना वो यही अटैक करना स्टार्ट कर देता है। मान लो out of hundred mole twenty mole nucleophile यहीं पे क्या करना कर दिया, स्टार्ट कर दिया, ठीक है। उसके बाद तो बैक साइड अटैक हो चुका है, उसके बाद ये फ्री कार्बोकैटायन जनरेट हो जाएगा ये कार्बो, और अब जो 80% न्यूक्लियोफाइल बनाना बचाना वो 40% इधर से करेगा और 40% इस पे बैक साइड से अटैक करेगा। तो ओवरऑल बैक साइड अटैक वाला पॉसिबल कितना हो गया, 60% बैक साइड अटैक हो गया, क्योंकि टाइट आयन पेयर पे ही अटैक होना स्टार्ट हो गया था, पूरी तरह हेलाइड बाहर निकला भी नहीं, उससे पहले ही न्यूक्लियोफाइल ने अटैक करना स्टार्ट कर दिया। तो बैक साइड अटैक ज्यादा है और फ्रंट साइड अटैक कम है। अब ये जितनी जल्दी अलग होगा ना, टाइट आयन पेयर का एग्जिस्टेंस टाइम जितना कम होगा, यहां पे न्यूक्लियोफाइल की बैक साइड अटैक करने की पॉसिबिलिटी उतनी ही कम होगी, और न्यूक्लियोफाइल मैक्सिमम अटैक कहां करेगा, जब ये पूरी तरह फ्री हो जाएगा। और जब पूरी तरह फ्री हो जाएगा तो न्यूक्लियोफाइल का अटैक कितना होगा, 50-50% होगा और रेसेमाइजेशन बढ़ेगा। इसी पे हमें थ्योरी दी हुई है, उसी पे क्वेश्चन दिया हुआ है हमें, समझिए। अब क्वेश्चन को मैंने बता दिया है, ये दिया हुआ है सॉल्वेंट सेपरेट आयन, देखो ये सेपरेट कर रखा है और ये न्यूक्लियोफाइल है, ये बना है। A student write general characteristics based, based on the given mechanism, which observation are correct. The reaction is favored by weak nucleophile, ठीक है, SN1 weak nucleophile favor करता है, SN1 favour by weak nucleophile, कोई डाउट नहीं है, ये तो सही है statement. R would be easily formed if the substituent are bulky, ठीक है, अगर ये जितना सब्स्टिट्यूएंट बल्की होगा आर उतना ही, R would be easily formed, R का आसानी से निर्माण होता है यदि प्रतिस्थापी बड़ा है तो। तो ये जितना ज्यादा ये गुड लिविंग ग्रुप होगा बाहर निकलेगा, या ये बड़ा है तो कार्बोकेटायन की स्टेबिलिटी बढ़ेगी, तो ये उतना ही इजी वे में बाहर निकलेगा। The reaction is accompanied by racemization, definitely यहाँ पे कार्बोकेटायन बनेगा फिर ही, और उसके बाद न्यूक्लियोफाइल इधर से भी अटैक करेगा, इधर से भी अटैक करेगा, तो ये भी सही है। The reaction is favoured by non polar solvent, ना नॉन पोलर सॉल्वेंट से फेवर नहीं होगी, क्योंकि नॉन पोलर सॉल्वेंट डालोगे तो ये बॉन्ड टूटेगा कैसे भैया, ये बॉन्ड कैसे टूटेगा? तो एस एन वन रिएक्शन की कैरेक्टरिस्टिक्स पूछी है, एस एन वन की मैकेनिज्म आपको ड्रा की है, तो वीक न्यूक्लियोफाइल में होता है। R would be easily formed if the substituent are bulky, मतलब कार्बोकेटायन जितना ज्यादा स्टेबल है उतना ही जल्दी इजी वे में बनेगा। तो इनकरेक्ट पूछा है, तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट इसका कौन सा है, फोर्थ, तो फोर्थ इसका आंसर आएगा। A student write general characteristics on the given mechanism, which observation are correct are incorrect. अच्छा, ये बोल रहा है कि the reaction is favoured by weak nucleophile, R would be easily formed if the substituent are bulky, reaction is accompanied by racemization, the reaction is favored by non-polar solvent. तो इसमें आपसे पूछा है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो इसमें फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों ही सही है, गलत कौन सा है, फोर्थ स्टेटमेंट गलत है। अब बात करते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की। Two compound A and B with same molecular formula C three H six O undergo Grignard reaction with methyl magnesium bromide. किसके साथ रिएक्शन करवा रहा है, M E M G B R, मतलब ये वाला है, दो कंपाउंड है, सी थ्री एच सिक्स ओ है, ठीक है। इसकी रिएक्शन किससे करवाई है, ए और बी है, इसके दो फॉर्मूले हैं, एक ए है और एक बी है। इसकी रिएक्शन भी किससे करवाई है, M E M G B R से। इसकी रिएक्शन भी किससे करवाई है, M E M G B R से, ठीक है। Undergo Grignard reaction with methyl magnesium bromide to group product C and D. Product C and D show following chemical test, ठीक है भाई। ये पता है कि ये वाला और ये वाला, ये फॉर्मूला है कार्बोनिल कंपाउंड का, तो ये बनेगा ए जो प्रोडक्ट, यहां एक प्रोडक्ट बनेगा और एक यहां प्रोडक्ट बनेगा। प्रोडक्ट के बारे में हमें बोला भी है कि प्रोडक्ट एक सी बनता है और एक डी बनता है। ये बोल रहा है सी क्या देता है? सी देता है सेरिक अमोनियम नाइट्रेट टेस्ट के लिए, ये भी पॉजिटिव है और ये भी पॉजिटिव है, मतलब बोथ are alcohol. सी भी सेरिक अमोनियम नाइट्रेट टेस्ट देता है, डी भी सेरिक अमोनियम नाइट्रेट टेस्ट देता है, मतलब बोथ are alcohol. तो ये पता लग गया कि हमें ये पता लग गया कि ये भी क्या है, alcohol, और ये भी क्या है, alcohol. नेक्स्ट देखें, Lucas test, turbidity obtain after five minute, और यहां टर्बिडिटी ऑब्टेन इमीडिएटली, यहां इमीडिएटली है और वहां फाइव मिनट बाद है। आयोडोफॉर्म टेस्ट इसका पॉजिटिव है और इसका नेगेटिव है। तो अब आपको आइडेंटिफाई करना है कि सी और डी क्या होंगे, सी और डी क्या होंगे। तो इसका मतलब ये जो है सी जो है वो टू डिग्री ALCOHOL है, सी जो है इसको सी मान लेता हूं, ये कितने डिग्री ALCOHOL है, टू डिग्री ALCOHOL, और ये रैपिडली दे रहा है तो ये कौन सा है, डी जो है वो कौन सा है, थ्री डिग्री ALCOHOL. अब जो आयोडोफॉर्म टेस्ट है, देखो आयोडोफॉर्म, आयोडोफॉर्म टेस्ट या फिर हेलोफॉर्म टेस्ट या फिर हेलोफॉर्म टेस्ट, आयोडोफॉर्म टेस्ट या फिर हेलोफॉर्म टेस्ट। तो आयोडोफॉर्म कौन देते हैं, C H three C H O H और सी एच थ्री सी ओ, ये वाले skeleton having compound. Iodoform test कौन देता है, C H three C H O H वाला ये स्केलेटन, यहां कोई भी एच हो सकता है, आर हो सकता है या पी एच कोई रिंग हो सकती है। और ये carbonyl methyl ketone, methyl ketone skeleton having compound iodoform test देते हैं। तो ये बोल रहा है कि जो डी है ना, सी जो है ना, वो आयोडोफॉर्म टेस्ट देता है। क्वेश्चन में ये बोला हुआ है। अब मैं क्वेश्चंस को लगा देता हूं सिंपल सा, देखिए आप इधर, ये C three H eight six O है, इसमें एक तो बना C H three C H two C O H और एक बना C H three C O C H three. इसकी रिएक्शन करवाई मैंने M E M G B R और उसके बाद हाइड्रोलाइसिस, तो यहां तो बन जाएगा C H three C H two C O H H और ये सी एच थ्री, और तो ये कितने डिग्री हो गया, टू डिग्री। और इधर भी यही सेम रिएजेंट डालूंगा तो क्या बन जाएगा, C H three O H C H three C H three. ये रैपिडली लुकास रिएजेंट के साथ व्हाइट टर्बिडिटी देगा, ये पांच मिनट बाद देगा। अब देखो इसमें C H three C H two C H O H और सी एच थ्री, इसमें ये स्केलेटन है, यहां से क्या आ जाएगा, हेलोफॉर्म टेस्ट आ जाएगा।
तो ये तो जो आपका है ना, ये तो है टर्शियरी ब्यूटाइल ALCOHOL, वो है सेकेंडरी ब्यूटाइल ALCOHOL. ऑप्शन ऐसे चेक करेंगे तो आपके पास कहाँ मिलते हैं ऐसे ऑप्शन, देखते हैं। आपको सी और डी के बारे में बताना है, तो सी और डी की बात करें तो ये सी हो गया क्या, ये सी हो गया और ये डी हो गया। Fourth is correct answer. Next, ये लो क्या है, मिक्स्ड एसिड क्या करेगा, नाइट्रेशन, कौन सी रिएक्शन है, एरोमेटिक इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, कौन जुड़ेगा, NO2 plus, कहां जुड़ेगा, ऑर्थो और पेरा पे। तो ये यहां पे क्या होगा, रिपल्सन होगा, और यहां पे यहां से बनेगा मेजर और यहां से बनेगा माइनर। तो यहां प्रोडक्ट जो आएगा ना आपके पास वो ये वाला आएगा, O H N O two C H three और ये NO2। देखें ऐसा ऑप्शन आपके पास कहाँ है, third, third is correct answer. Next, consider the reaction sequence below. ठीक है, ये रिएक्शन बोली है, OH माइनस अटैक किया, Br बाहर कर दिया, रेट जो है वो directly proportional to this, only इस पे रेट रिएक्शन कर रही है, डिपेंड कर रही है। मतलब ये रेट केवल एल्किल हैलाइड पे डिपेंड कर रही है, न्यूक्लियोफाइल की कंसंट्रेशन पे रेट डिपेंड नहीं कर रही। मतलब ये कौन सी है, SN1। इसी की रिएक्शन इससे करवाता हूं तो ये HBr बाहर हुआ, ये बना। यहां जो रेट है वो एल्किल हैलाइड पे भी डिपेंड कर रही है और बेस पे भी डिपेंड कर रही है रेट। ठीक है, अब देखो, which of the following statement is true, changing the concentration of base will have no effect on reaction 2। आपको करेक्ट स्टेटमेंट बात करना है। अगर रिएक्शन सेकंड में मैं बेस की कंसंट्रेशन चेंज करता हूं तो क्या रेट ऑफ रिएक्शन पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा? डेफिनेटली पड़ेगा यार, क्योंकि rate of reaction directly proportional to concentrate of base. तो ये तो स्टेटमेंट गलत हो गया। Changing the concentration of base will have no effect on reaction, effect करता है इसलिए गलत हो गया। Changing the base from OH minus to OR minus will have no effect on reaction second, कैसे नहीं करेगा भैया? आप OH माइनस से किधर जा रहे हो, OR minus के जा रहे हो, तो ये कैसा है, ये वीक बेस है, और ये कैसा है, स्ट्रॉन्ग बेस है। आप वीक बेस से स्ट्रॉन्ग बेस जा रहे हो तो बेस की कंसंट्रेशन पे रेट ऑफ रिएक्शन डिपेंड करती है, तो करेगा, तो ये भी गलत है, ये वाला ये बोल रहा है कि नहीं करेगा। Changing the concentration of base will have no effect on reaction first, अगर इसमें इसकी कंसंट्रेशन चेंज करता हूं तो इस रिएक्शन पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, डेफिनेटली नहीं पड़ेगा, सही स्टेटमेंट है। क्यों? क्योंकि बेस या न्यूक्लियोफाइल की कंसंट्रेशन पे ये रिएक्शन डिपेंड नहीं कर रही। थर्ड स्टेटमेंट सही है। Doubling the concentration of base will double the rate of both reaction. अगर मैं बेस की कंसंट्रेशन डबल कर दूं तो इसमें डबल करूंगा तो कोई चेंज नहीं आएगा, बट इसमें डबल करूंगा तो रेट ऑफ रिएक्शन डबल होगा। बट ये बोल रहा है कि दोनों में डबल हो जाएगी, गलत हो गया। आंसर जो आ जाएगा वो जाएगा थर्ड। नेक्स्ट, ये लो, एक एन ऑर्गेनिक कंपाउंड है C nine H ten O, when treated with concentrate HI undergo cleavage to compound B and C. B give yellow precipitate with AgNO3, whereas C tautomerized to D. D give positive iodoform test, A could be. पहले फॉर्मूले चेक करें तो ऑलमोस्ट फॉर्मूले सबके सही हैं। इसका क्लीवेज होगा तो ये बॉन्ड तो टूटेगा नहीं क्योंकि यहां तो रेजोनेंस हो रहा है, इधर से टूटेगा। किससे करवा रहा है? एच आई से। तो इधर एच और इधर आई, तो उधर PHENOL बन गया, इधर आई बन गया। अब क्या ये कंडीशन फॉलो करता है क्या कि येलो प्रेसिपिटेट विथ AgNO3? तो अगर मैं इसकी रिएक्शन करवाऊं AgNO3 से, तो यहां से AgI की क्या आ जाएगी? येलो पीपीटी आ जाएगी। बट ये टोटोमराइज नहीं होगा, PHENOL टोटोमराइज नहीं होगा और पॉजिटिव आयोडोफॉर्म टेस्ट नहीं देगा, तो फर्स्ट नहीं होगा। इसकी बात करूं तो ये यहां से टूटेगा, इधर H और इधर I, इसका मतलब ही नहीं है, ये टूटेगा ही नहीं, ना तो ये टूटेगा और ना ये टूटेगा, तो ये तो रिएक्ट ही नहीं करेगा। इसकी बात करता हूं, देखो यहां से टूटेगा क्योंकि इधर स्टेबल कार्बोकेटायन है, तो इधर I और इधर H, तो देखो उधर क्या बना, ये CH2I और यहां AgNO3, stable carbocation बन रहा है, किसकी पीपीटी आ जाएगी? AgI yellow PPT आ जाएगी। फिर इसकी रिएक्शन कराऊं CH2 double bond CH और OH, इधर ये बना, टोटोमराइज होगा, CH3COH बनेगा, और ये वाला स्केलेटन है क्या हेलोफॉर्म वाला, इसकी रिएक्शन ये हेलोफॉर्म टेस्ट देगा, मतलब मान लो NaOH और I2 डाला ना तो बनेगा CHI3 plus HCO minus Na, तो आंसर जो जाएगा वो जाएगा third. Clear? Next, the major product obtained from E2 elimination of 3 bromo 2 fluoropentane. तो पहले क्यों ना हम इसकी स्ट्रक्चर बनाने, 3 ब्रोमो 2 फ्लोरोपेंटेन, ये पांच कार्बन हो गए, थ्री ब्रोमो और ये टू फ्लोरो, ये सी एच थ्री, ये एच, ये एच, ये सी एच टू और ये सी एच थ्री। और कौन सी रिएक्शन करवानी है? E two. Good leaving group कौन है, बी आर या फ्लोरीन? गुड लिविंग ग्रुप, ठीक है। अब देखो इधर, यहां पे अल्फा बीटा बीटा, आपको वो बीटा हाइड्रोजन हटानी होती है जिससे स्टेबल एल्कीन बनती हो, या मोस्ट एसिडिक हाइड्रोजन, ये वाली हो गई, ये एच एसिडिक हाइड्रोजन, तो ये एच निकलेगी, बी आर को क्या कर देगी बाहर, क्या बनेगा सी एच थ्री सी, ये fluorine double bond C H और ये C H two C H three, ये बना। अब ये देखो रेजोनेंस से क्या हो रही है, स्टेबलाइज हो रही है, ये वाला बनेगा। चेक करें भैया, ऐसा प्रोडक्ट आपको कहाँ दिया हुआ है, सेकंड में दिया हुआ है, second is correct answer. Next, ether की रिएक्शन आप ऑब्जर्व करें, H B R H I इनके साथ बार बार करवा रहा है, यहां भी देखो एच बी आर एक्सेस में दिया है, तो ETHER का क्लीवेज होगा, ठीक है, ETHER का क्या होगा, क्लीवेज होगा, तो यहां से टूटेगा और साथ के साथ इस पे भी एच बी आर का क्या हो जाएगा, एडिशन हो जाएगा, तो यहां से टूटेगा। देखो ये वाला तो टूटेगा नहीं क्योंकि यहां तो रेजोनेंस है, ये टूटेगा तो इस पे एच और इस पे बी आर। तो पहला जो प्रोडक्ट बनेगा ना, आपको दिया हुआ क्या है, ये वाला दिया हुआ है, ये लो, इसकी रिएक्शन करवाई है एच बी आर से, एक्सेस में दिया है एच बी आर, तो ये बना, उधर तो क्या बन गया ओ एच, इधर क्या बन गया ये बी आर और ये डबल बॉन्ड, ठीक है। अब इसके बाद वापस से आपके पीछे रिएक्शन करवाइए किससे, अल्कोहलिक के OH से, क्या करता है, HX को बाहर करता है, इस H को भी, क्योंकि ये बेस है तो इस H को भी हटा लेगा, और साथ के साथ यहां से क्या बाहर हो जाएगा, HBr भी क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। फाइनली आपके पास क्या बन जाएगा, इधर बन जाएगा O minus और इधर बन जाएगा आपके पास ये डबल बॉन्ड, एक डबल बॉन्ड पहले से था, फिर एक डबल बॉन्ड यहां आ जाएगा, ये बन जाएगा। अब इसका करवाया है ओजोनोलाइसिस, रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस करवाया है। तो रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस करवाऊंगा ना तो O three Z N H two O, reductive ozonolysis से यहां से टूटेगा ऑक्सीजन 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 ऑक्सीजन, तो इधर तो ये बना, यहां वापस से H सप्लाई भी हो जाएगी, तो इधर तो OH और ये CHO, और साइड में बनेगा CHO CHO और इधर बनेगा HCOH। तो आपको मेजर प्रोडक्ट टिक करना है, तो ऐसा ऑप्शन आप देखें, ऐसा ऑप्शन आपको कहां दिया हुआ है, ऐसा ऑप्शन आपको दिया हुआ फर्स्ट, तो इसका आंसर जाएगा वो जाएगा first is correct answer. Next, which of the following compound will show retention in configuration on nucleophilic substitution by OH minus? Retention in configuration कौन सा शो करेगा, चेंज नहीं होगा। तो देखो इसमें तो रिटेंशन इन कॉन्फ़िगरेशन आपके पास होना चाहिए, चेंज नहीं होना चाहिए, सेम कंपाउंड आना चाहिए। Which of the following compound will show retention in configuration on nucleophilic substitution by OH minus? 1 degree OH minus attack बाहर, कौन सी रिएक्शन? SN2, किससे? इन्वर्जन से ना, SN2 होगी, इन्वर्जन नहीं होगा यहां पे। इसमें भी आर बाहर जाएगा, इसमें भी आर बाहर जाएगा और इसमें भी बी आर बाहर जाएगा। अब आपको बताना है कि रिटेंशन इन कॉन्फ़िगरेशन किसमें होगा, क्वेश्चन ये वाला दिया हुआ है, ठीक है। अब देखो इसमें ये कायरल सेंटर है और ये OH माइनस और कौन सी रिएक्शन शो कर रहा है, SN2, ये यहां से यहां और ये Br, तो CH3CH और ये ET और ये CH2OH। इस कायरल सेंटर का जो कॉन्फ़िगरेशन यहां है ना वो यहां रह गया, ये रह गया रिटेंशन।
भाई कायरल सेंटर पे रिएक्शन हुई नहीं है, साइड में रिएक्शन हुई है। ये कायरल सेंटर का जो कॉन्फ़िगरेशन यहां रिटेन था, जैसा ग्रुप अरेंजमेंट यहां था वैसा ही ग्रुप यहां अरेंज्ड रह गया, मतलब ये रिटेंशन हो गया। इसमें, इसमें OH माइनस किससे जाएगी, SN1 से क्या हो जाएगा, रेसेमाइजेशन। इसमें भी कायरल सेंटर पे जाएगा, ये कायरल सेंटर है तो यहां OH minus above the plane, below the plane, यहां भी OH माइनस अबाउ the plane और क्या जा सकता है, बिलो the plane जा सकता है। तो यहां तो स्टेबल का SN1 और यहां क्या जाएगी SN2, but यहां क्या होगा, इन्वर्जन। ये स्टेबल कार्बोकैटायन SN1 और यहां नो स्टीरियो, यहां पे कोई स्टीरियो नहीं है क्योंकि कायरल सेंटर ही नहीं है। तो रिटेंशन का मतलब क्या होता है, अरेंजमेंट चेंज नहीं होना चाहिए उस कायरल सेंटर पे, जैसा है वैसा ही रहना चाहिए, वो इसमें रहेगा, उस पर रिएक्शन ही नहीं होगी। यहाँ कायरल सेंटर पे रिएक्शन होगी तो अरेंजमेंट चेंज हो जाएगा। Next, the product formed in the reaction of cumene with O2 followed by treatment with dilute HCl are cumene की O2 के साथ अभिक्रिया करने के पश्चात तनु HCl के साथ विवेचन करने पर बनने वाला उत्पाद है। ये क्यूमीन हाइड्रोजन पेरोक्साइड रीअरेंजमेंट है, इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन है PHENOL बनाने का। देखते हैं इसको, समझते हैं। देखो ये होता है क्यूमीन, क्यूमीन नाम है इसका। इसकी रिएक्शन करवाते हैं O2 से या फिर एयर से, तो ऑक्सीजन का इंसर्शन यहां होता है CH3 CH3, ये रिंग और ये OH, इसका नाम है क्यूमीन हाइड्रोजन पेरोक्साइड, इसका नाम है क्यूमीन हाइड्रोजन पेरोक्साइड। अब आपको दिया हुआ hydrolysis dilute HCl H3O plus, उसका H plus यहां क्या करेगा, अटैक करेगा। तो पहले क्या बनेगा, CH3 CH3, इसको मैं दिखा देता हूं, PH से रिप्रेजेंट कर देता हूं, कम लिखना पड़ेगा, ज्यादा नहीं लिखना पड़ेगा। O, O, H2 और ये पॉजिटिव, ये यहां से ग्रुप माइग्रेट होगा और इसको क्या कर देगा, बाहर कर देगा, क्या बन जाएगा CH3 CH3 positive और इधर आपके पास बन जाएगा OPH। अब वाटर है ना, वो यहां अटैक करेगा, क्या बन जाएगा CH3 CH3 और इधर OH H positive O और ये PH। अब ये लोन पेयर यहां से क्या उठा लेंगे, H उठा लेंगे, क्या बन जाएगा CH3 CH3 इधर OH हो गया और इधर OH पॉजिटिव और ये PH हो गया। अब ये लिविंग ग्रुप बन गया तो ये यहां से यहां और ये क्या हो जाएगा बाहर। तो उधर क्या बना, एक तरफ तो बन गया PHENOL और एक तरफ बन गया एसीटोन, और दोनों ही 50-50% बनते हैं। ठीक है, cumene hydrogen peroxide rearrangement. Answer इसका टिक करने जाएंगे तो देखें आंसर अपने पास PHENOL और acetone. Second, next, the major product in the following reaction is, alcoholic KOH दिया हुआ है एक्सेस में क्या कर देगा HBr। तो देखो इधर यहां से HBr और यहां से HBr, stable alkene बनानी है ना, तो यहां से ये PH, ये CH3, ये डबल बॉन्ड और ये वाला, उसके बाद ये, ये वाला आंसर। ऐसा आंसर चेक करें भैया। Second, next, the major product formed in the reaction given below will be. ठीक है, ये बोनस हुआ था क्वेश्चन, बोनस क्वेश्चन हुआ था ये, इसमें से कोई भी ऑप्शन इसको मैच नहीं कर रहा। जैसा एनटीए ने दिया, JEE Main ने दिया, मैंने वैसा क्वेश्चन मैंने लिया है। यहां इसमें से इसका कोई ऑप्शन मैच नहीं करेगा। मैं इसको सोल्व करके बता देता हूं क्वेश्चन को कि इसका आंसर होगा क्या, ये जरूर मैं बता देता हूं। यहां कोई ऑप्शन नहीं होगा इसका। ये जो दिया हुआ है ना आपको, ये वाला, ये वाला, इसको मैं सोल्व करता हूं NH2, ठीक है, और इसको आपको रिएक्शन करवाया किससे, NaNO2 aqueous HCl, NaNO2 और HCl, मतलब ये क्या हो गया HNO2, 0 to 5 degree Celsius. Reaction का नाम क्या है, डाइएजोटाइजेशन। तो ये डाइएजोनियम सॉल्ट में कन्वर्ट होगा और पहले बनेगा ये वाला N2 plus. ये लिविंग ग्रुप है, ये अनस्टेबल है, ठीक है, और ये बनेगा कार्बोकेटाइन। अब क्या होगा, रिंग एक्सपेंशन, और ये यहां से यहां ओपन हो जाएगा। जैसे रिंग एक्सपेंशन हो जाएगा, आप देखें यहां पे पॉजिटिव चार्ज, यहां पे नेगेटिव चार्ज, ये वाला बॉन्ड बन गया। तो इसके जस्ट पास वाले कार्बन पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। ये भी सिक्स मेंबर रिंग में कन्वर्ट हो गई और पॉजिटिव इसके जस्ट पास वाले पे पॉजिटिव आ गया, यहां से वन टू ये पॉजिटिव। अब जाके इसके पास चार अल्फा हाइड्रोजन है, अब जाके OH जुड़ेगा। ये कहां से आया है, वाटर से, और प्रोडक्ट आएगा ये वाला। ऐसा ऑप्शन हमें जो है ना वो दिया हुआ नहीं है, ऐसा ऑप्शन जो है ना वो हमें कहीं भी दिया हुआ नहीं है, इसलिए ये क्वेश्चन हुआ था बोनस। आंसर मैंने बता दिया है, ये वाला आंसर आएगा इसका, ऐसा इसलिए बोनस हुआ था। नेक्स्ट बात करते हैं, ये लो एक्वस NaOH, ये क्या है, बेस, इस H को हटाएगा, क्या बनाएगा, CH3 और ये O माइनस Na प्लस, और उसके बाद ये CH3I दिया हुआ है, अटैक करेगा, इसको क्या कर देगा, बाहर कर देगा। फाइनली आंसर जो आएगा वो ये CH3 और ये OCH3। देखिए भैया ऐसा ऑप्शन ये रहा, first is correct answer. Next OHBr2 excess क्या होगा, try bromination, SO3H also substituted by Br plus. SO3H हो या फिर COH ग्रुप हो तो ये सब्स्टिट्यूटेड हो जाते हैं किसी Br प्लस से सब्स्टिट्यूटेड हो जाते हैं, इसको बोलते हैं हम इप्सो सब्स्टिट्यूशन। क्या बोलते हैं, इप्सो सब्स्टिट्यूशन बोलते हैं। तो यहां ट्राई ब्रोमिनेशन होगा और ये बनेगा OH Br, यहां भी Br और यहां भी Br। अगर यहां COH होता तो भी सेम प्रोडक्ट बनता, ठीक है। तो ऐसा ऑप्शन अगर आप देखोगे तो वो है fourth, fourth is correct answer है। नेक्स्ट वही सेम कंसेप्ट है, which of the following compound will produce precipitate with AgNO3, ये नहीं देगा, ये जाएगा, क्या बनेगा, एरोमेटिक स्टेबल कार्बोकेटाइन। तो सबसे ज्यादा जल्दी कौन देगा, सेकंड देगा। नेक्स्ट Which of the following compound react with ethyl magnesium bromide and also decolorize bromine water solution? देखो ये ब्रोमीन वाटर Solution को डीकलराइज करता है, बट क्या ये GRIGNARD REASENT से रिएक्ट करेगा? ना। Phenol and aniline also decolorize bromine water. Phenol and aniline also decolorize bromine water. अब देखो यहां ब्रोमीन वाटर को ये डीकलराइज कर देगा और जो ETMGBR है ना, ये H यहां चला जाएगा, इस पे नेगेटिव चार्ज है, कौन सी रिएक्शन हो जाएगी? एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगी। तो इसका आंसर जाएगा वो जाएगा फर्स्ट आंसर जाएगा। कंपाउंड दिया हुआ है can not be prepared by, इसको हम किससे नहीं बना सकते हैं, ये बोला हुआ आपको कि इस कंपाउंड को हम किसके द्वारा प्रिपेयर नहीं कर सकते हैं। तो देखो इधर P H C O E T C H three M G X, ये अटैक और ये यहां से यहां, तो क्या बना P H C O H हो जाएगा हाइड्रोलाइसिस से, और इधर ई टी आया और ये सी एच थ्री आया, P H C H three E T, इससे बन जाएगा। अब इसमें इधर से पी एच आ जाएगा सी एच थ्री और इधर से ई टी आ जाएगा, ये भी बन जाएगा। इसमें ये ई टी हो गया, ये सी एच थ्री हो गया, इधर से पी एच आ जाएगा, ये भी बना देगा। बट ये वाला देखो इसमें क्या बनेगा, इसमें बनेगा P H C H C H three C H two C H two O H बनेगा। तो किससे नहीं बनाया जा सकता, तो आंसर जाएगा वो जाएगा फोर्थ, फोर्थ से नहीं बनाया जा सकता। नेक्स्ट, अब एच बी आर एक्सेस में दिया हुआ है ना, तो वही देखो इधर H plus यहां भी अटैक करेगा तो C H three O H positive, और इधर भी अटैक करेगा C H two C H, ये ओ एच टू पॉजिटिव और ये सी एच थ्री। तो H B R B R minus attack करेगा, ये बाहर और यहां से ये बाहर, तो इधर तो जाएगी एस एन टू से जाएगी और इधर एस एन वन से जाएगी, तो उधर भी ये भी टूट जाएगा, ये टूट जाएगा, इधर बी आर और इधर एच, यहां ये बाहर, यहां कार्बोकेटाइन बनेगा। फिर इस कार्बोकेटाइन में ये वन टू क्या हो जाएगा, हाइड्राइड शिफ्ट हो जाएगा, और फाइनली जो प्रोडक्ट आएगा ना इधर तो आ जाएगा OH और इधर आ जाएगा C H B R C H two C H three. ऐसा ऑप्शन चेक करेंगे तो ऐसा ऑप्शन आपको सेकंड में मिलेगा, तो second is correct answer. Next, NaOET और हीट क्या करेगा? डी हाइड्रो हेलोजिनेशन, किससे? E2 mechanism से। तो ये हेलोजन है अल्फा, ये बीटा और ये बीटा, ठीक है। स्टेबल एल्कीन बने तो स्टेबल इससे बनेगी, इस H को हटा दूंगा, ये यहां से यहां, और ये Cl क्या हो जाएगा बाहर, तो CH3 CH double bond C CH3, और इधर बन जाएगा आपके पास C O O CH2 CH3। देखिए भैया ऐसा ऑप्शन आपको नजर आ रहा है कि एल्कीन बनेगी, ये रहा, ठीक है। Next, the aldehyde which will not form Grignard product, one equivalent Grignard reagent. देखो यहां पे एल्डिहाइड है, तो अगर मैं GRIGNARD REASENT लेता हूं तो ये अटैक कर जाएगा। इसमें भी अगर मैं GRIGNARD REASENT लेता हूं तो ये एसिडिक हाइड्रोजन हटा लेगा, एसिड बेस रिएक्शन हो जाएगी, यहां अटैक नहीं करेगा। इसमें अगर मैं बात करूं GRIGNARD REASENT की तो ये इस पे अटैक कर जाएगा। इसमें बात करूं मैं GRIGNARD REASENT की तो ये इस पे अटैक नहीं करेगा, यहां से क्या ले लेगा, एसिड बेस रिएक्शन शो कर देगा। हमें बोला क्या है, the aldehyde which will not form Grignard product. तो एक ही मोल दिया है तो यहां दिया हो तो वो तो रिएक्ट कर जाएगा, ये वाला एक मोल दिया है तो वो तो एसिड बेस से न्यूट्रलाइज हो जाएगा, इस पे अटैक नहीं करेगा। यहां भी यहां अटैक कर जाएगा क्योंकि ये ETHER है, इधर एसिड बेस से हो जाएगा, इस पे अटैक नहीं कर पाएगा। तो कौन सा नहीं बनाएगा, तो वो मैं बोल रहा हूं बी नहीं बनाएगा और डी नहीं बनाएगा, ऐसा ऑप्शन है आपके पास सेकंड में, तो सेकंड करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट, तो ये था HALOGEN DERIVATIVES, GRIGNARD REAGENT और ALCOHOL PHENOL ETHER के 2019 टू 2021 तक जितने दो अटेम्प्ट हो चुके हैं, इनसे क्वेश्चन जो आए थे उनका Solution. मेनली अगर पूरा कंक्लूजन करूँ ना पेपर का, तो भैया रिएक्शन क्या करा रहा है, haloform, elimination, most of reaction ether की HI के साथ HBr के साथ काफी रिएक्शन यहाँ पे पूछी है। Haloform, elimination, test of alcohol, Lucas reagent से रिगार्डिंग क्वेश्चन हमें पूछे हैं, PHENOL की रिएक्शन पूछी है। मोस्ट ऑफ पेपर एनसीईआरटी से बिलोंग कर रहा था। होपफुली आपने पेपर को एंजॉय किया होगा। कमेंट सेक्शन में ये जरूर बताएं कि आपको किस क्वेश्चन में प्रॉब्लम आ रही है, हम उसका जवाब आपको कमेंट में देंगे। Thank you, best of luck.